कुशेतर से पिहोवा जा रही प्राइविट बस गुरुवार को अन्यंतित होकर डिवाइडर क्रोस करते हुए दूसरी दिशा में जापलटी इस हाथसे में एक महिला सवारी की मोथ हो गई जबकि पांस सवारी घायल है घायलों में से तीन की हालत गंभीर बनी हुई है जिने सवारियों का आरोप है कि ड्राइवर फोन पर बात कर रहा था कि अचानक बस अन्यंतित हो गई ड्राइवर बस कंट्रोल नहीं कर पाया तो डिवाइडर क्रोस करते हुए दूसरी दिशा में चेली गई और सड़क किनारे पलट गई हाथसे के वक्त बस में करीब 50 सवारिया थी एक महिला शीला की मोखे पर ही मोत हो गई उसका पती गुरु दयाल भी बस में सफर कर रहा था दोनों नए बस अड़े से प्योवा के लिए बस में सवार हुए थे हाथसे में पांस सवारिया घायर हुई है इनमें से तीन को गंभीर चोटाई है जिसके चलती ने चंडि इसे ही लेटे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सुप्सक्राइब करें धन्यवार